आपने कई बार train stations, airports और cafes में public charging points देखे होंगे These are life savers कई बार gap book करनी होती और अपने phone में battery नहीं है तो हम stations के थुरू अपना phone charge कर सकते हैं बदले में बस हमें 16-17 लाख रुपए देने भड़ते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि जिस port से हम phone charge करते हैं उसी से data transfer भी हो सकता है तो कुछ समझदार लोग जो in stations को USB port होते हैं उसमें एक chip लगा देते हैं या फिर वहाँ पे वो अपनी data cable छोड़के जाते हैं जिसमें extra chip है और ये भी compromise है हमें लगता है कोई बिचारा अपनी cable छोड़के गया है उसी की cable से अपना phone charge कर लेते हैं एंड वहाँ से हमारे phone में malware install होता है जो धीरे-धीरे contact, galleries, bank information और O2Bs hacker तक पहुचाती रहता है इसे कहते है juice jacking fraud इसी टेकनिक को यूज़ करके हैदराबाद के एक high profile person के account से 16 लाख रुपे चोरी करे गए SBI और काफी states की पुरिस ने इस पे warning भी issue करी है तो अगर आपको अपना phone charge करना है तो adapter carry करो और उसे एक electric socket में लगाओ और cable आपकी खुदकी होनी चीए उसे किसी भी USB port में मत लगाओ